नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। दिल्ली में इन दिनों लगातार आंगनबाड़ी कर्मचारियों की हड़ताल दिल्ली सरकार को लेकर जारी है और इसी बीच एक RTI की रिपोर्ट सामने आई है जिसने arvind kejriwal सरकार की पोल खोलकर रख दी है कि किस तरीके से arvind kejriwal की सरकार यानी कि दिल्ली सरकार इमामों को ज्यादा सैलरी दे रही है, यानी कि ज्यादा तनख्वाह इमामों को दी जा रही है और आंगनबाड़ी के जो वर्कर्स हैं उन लोगों के लिए कम सैलरी दी जा रही है दिल्ली सरकार की तरफ से। और इसी मामले को लेकर अब लगातार बवाल मचा हुआ है कि किस तरीके से तुष्टिकरण की राजनीति दिल्ली में arvind kejriwal करते हैं, जहां एक तरफ इमामों की सैलरी अठारह हजार से बीस हजार रुपए कर दी है दिल्ली सरकार ने, तो वहीं आंगनवाड़ी के जो कर्मचारी हैं उनकी तनख्वाह सिर्फ बारह हजार है, यानी कि इमामों को ज्यादा पैसा दे रही है दिल्ली सरकार। और वहीं अगर बात की जाए arvind kejriwal की, जहां वो तमाम राज्यों में अपनी सरकार बनाने का सपना देख रहे हैं, तो वो तमाम वादे वहां पर करते हैं। पर आपको बता दें कि जहां एक तरफ RTI की रिपोर्ट ने ये बड़ा खुलासा किया है, दिल्ली सरकार की पोल खोली है, तो वहीं दूसरी तरफ दिल्ली में सरकारी स्कूलों के जो टीचर्स हैं उनको तनख्वाह ना दे दिए जाने के मामले में भी आज हाई कोर्ट ने दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal को एक तमाचा मारा है, यानी कि उनसे जवाब मांगा है कि किस तरीके से arvind kejriwal की जो दिल्ली सरकार है वो दिल्ली के टीचर्स के लिए सैलरी नहीं दे रही है और इस पर भी आज दिल्ली सरकार को लताड़ा गया है। यानी कि एक तरफ RTI की रिपोर्ट में खुलासा हो रहा है और वहीं दूसरी तरफ दिल्ली में जिस तरीके से समस्याएं सामने आ रही हैं कि जहां NCPCR की तरफ से भी दिल्ली सरकार से जवाब मांगा गया है कि आखिरकार दिल्ली के जो स्कूल्स हैं उनमें 824 स्कूलों में प्रिंसिपल क्यों नहीं है। जहां एक तरफ दिल्ली के मॉडल को लेकर, शिक्षकों को लेकर और आंगनवाड़ी को लेकर लगातार बड़े वादे करती है दिल्ली की arvind kejriwal सरकार, तो वहीं बड़े खुलासे हो रहे हैं कि किस तरीके से arvind kejriwal झूठ का पुलिंदा दिल्ली के लोगों को लेकर बांध रहे हैं और आगे यानी कि जहां एक तरफ हिमाचल और गुजरात में अपनी सरकार बनाने का सपना देख रहे arvind kejriwal किस तरीके से दिल्ली के मॉडल को हर जगह प्रस्तुत करते हैं और कहते हैं कि हम गुजरात को भी दिल्ली की तरह बनाएंगे और हिमाचल को भी दिल्ली की तरह बनाएंगे। पर आज दिल्ली के हालात किस तरीके से arvind kejriwal ने कर रखे हैं वो हर दूसरे दिन RTI की रिपोर्ट से सामने आता है कि आज मौलवियों को ज्यादा सैलरी दी जा रही है और जो कर्मचारी हैं आंगनवाड़ी के वो लगातार अट्ठाईस उनतीस दिनों से लगातार हड़ताल कर रहे हैं। महिलाएं जो हड़ताल कर रही हैं उन चार सौ महिलाओं को भी नौकरी से निकाल दिया गया, उनसे माफीनामा लिखने के लिए कहा गया। किस तरीके से arvind kejriwal की जो सरकार है वो आंगनवाड़ी के कर्मचारी हैं उनके साथ कर रही है कि जो भी arvind kejriwal के खिलाफ आवाज उठाएगा, इनकी सरकार के खिलाफ आवाज उठाएगा, उस व्यक्ति को उनकी नौकरी से निकाल दिया जाएगा। और ऐसा ही कुछ दिन पहले भी देखने के लिए मिला था जब डीटीसी की बसों की जो कर्मचारी हैं उन्होंने पूरे मामले को लेकर हड़ताल शुरू की और जिन महिलाओं ने बस वालों का, यानी कि जितने भी लोग सर arvind kejriwal की सरकार के खिलाफ आंदोलन और प्रदर्शन कर रहे थे, जिन महिलाओं ने उस आंदोलन में हिस्सा लिया, उन महिलाओं को बस में बिठाने से ही इनकार कर दिया गया सरकार की तरफ से। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जो सरकार है, दिल्ली सरकार है, वो एक के बाद एक झूठ बोल रही है, चाहे फिर वो दिल्ली के शिक्षा मॉडल की बात हो या फिर महिलाओं की बात हो, क्योंकि जहां एक तरफ arvind kejriwal महिला शक्तिकरण की बात करते हैं तो वहीं दूसरी तरफ किस तरीके से आंगनवाड़ी में जो कर्मचारी, महिला कर्मचारी हैं, उन्हें उनकी नौकरी से ही निकाला जा रहा है, सिर्फ इसीलिए कि आखिरकार वो राज्य सरकार यानी कि दिल्ली सरकार के खिलाफ प्रदर्शन क्यों कर रहे हैं। आपको बता दें कि जहां ये पूरा मामला स्कूल के टीचर्स का नहीं है, ना ही तो फिर ये आंगनवाड़ी के लोगों का है, कर्मचारियों का है, जिनको लेकर arvind kejriwal की सरकार जो है वो ध्यान नहीं दे रही है। इसके अलावा स्कूलों में गेस्ट टीचर से लेकर तमाम ऐसे लोग हैं जिनकी परेशानियां दिल्ली में देखने के लिए मिलती हैं। गेस्ट टीचर्स की ना ही तो दिल्ली सरकार ने सैलरी बढ़ाई है और ना ही तो उन्हें परमानेंट किया है। हर साल दिल्ली सरकार की तरफ से गाइडलाइन जारी कर दी जाती है, न्यूज़पेपरों में इश्तिहार दे दिए जाते हैं कि जो पर जो प्राइवेट टीचर्स हैं या फिर जो गेस्ट टीचर्स हैं स्कूलों में, उन लोगों के लिए हम सरकारी नौकरी देंगे, उन्हें पक्का करेंगे, पर हर साल वो वादे और इश्तेहार ऐसे ही पड़े रह जाते हैं अखबारों में छापने के लिए। arvind kejriwal बहुत बड़ी बड़ी बातें तो ज़रूर करते हैं, पर ज़मीनी स्तर पर चीज़ें कुछ और ही नज़र आती हैं और यही चीज़ें नज़र आ रही हैं कि किस तरीके से सिर्फ और सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति करने के लिए आज arvind kejriwal कोविड के समय की भी बात करें तो किस तरीके से उन्होंने मरने वाले डॉक्टर, उन्होंने कहा कि जो भी डॉक्टर जो कि मरीजों का इलाज करते करते अगर उनकी मृत्यु होती है तो हम उन्हें एक करोड़ रुपए देंगे। और जो ज्यादातर डॉक्टर थे वो एक विशेष समुदाय से आने वाले थे, यानी कि सिर्फ और सिर्फ तुष्टिकरण की राजनीति करने के लिए arvind kejriwal किस तरीके से तुष्टिकरण की राजनीति करते हैं, आज ये दिल्ली की जनता और दिल्ली के अलावा उन सभी राज्यों की जनता भली भांति देख रही है, जहां पे arvind kejriwal अपनी सरकार बनाना चाहते हैं, अपनी सरकार, अपनी जो पार्टी है उनके नेताओं को वहां का मुख्यमंत्री बनाना चाहते हैं। पर आज धीरे धीरे कर कर arvind kejriwal की सच्चाई सामने आ रही है कि कैसे arvind kejriwal का जो शिक्षा मॉडल है वो पूरी तरीके से फ्लॉप है, जहां एक क्लास में करोड़ों रुपए लगाने वाले arvind kejriwal की स्कूलों की सच्चाई ये है कि 824 स्कूलों में ना ही तो प्रिंसिपल हैं और ना ही तो स्कूलों के जो टीचर्स हैं उनकी सैलरी दी जा रही है। और अगर छोटा कोई कर्मचारी है, यानी कि कोई हड़ताल या फिर डीटीसी बस का कोई कर्मचारी है या फिर आंगनवाड़ी के कर्मचारी हैं, अगर इस तरीके से आवाज arvind kejriwal के खिलाफ या सरकार के खिलाफ उठाई जाती है तो सरकार उनके खिलाफ एक्शन लेने से बिल्कुल भी नहीं चूकती है। यानी कि सिर्फ और सिर्फ अभी अगर सरकार एक बार फिर से चुनकर आई है arvind kejriwal की, जहां वो बड़े वादे करते थे कि हम फ्री बिजली, फ्री पानी और फ्री यात्रा बसों में देंगे या और भी चीजें करेंगे, आज वो दिल्ली में बिल्कुल भी होती हुई नजर नहीं आ रही है। क्योंकि जहां एक तरफ गेस्ट टीचर्स को लेकर सैलरी का बड़ा मामला सामने निकल आया है, वो लोग भी बड़े परेशान हैं। हाई कोर्ट भी कई बार फटकार लगा चुका है arvind kejriwal को और आज जो फटकार हाई कोर्ट की तरफ से लगाई गई है स्कूल की जो टीचर्स हैं उनको सैलरी ना देने के मामले में, इस पर भी आज हाई कोर्ट की तरफ से सख्त टिप्पणी की गई है और हाई कोर्ट ने भी कहा है 18 अप्रैल को जब इस पूरे मामले पर फिर से एक बार हाई कोर्ट में सुनवाई होगी तो उस टाइम पर arvind kejriwal की तरफ से कोई एक्सक्यूज नहीं सुनना चाहती है हाई कोर्ट। यानी कि बार-बार पर हाई कोर्ट से फटकार खाने के बावजूद भी किस तरीके से arvind kejriwal एक ही तरीके से एक ही विशेष समुदाय को लेकर सिर्फ बयानबाजी करते हैं, उन्हीं के लिए चीजें करते हुए नजर आते हैं। जैसे कि दिल्ली में जो रहने वाले लोग हैं सिर्फ एक ही समुदाय ने उन्हें वोट देकर जिताया है। वहीं आपको बता दें कि फ्री बिजली और फ्री पानी के जिस तरीके से arvind kejriwal की तरफ से बड़े वादे किए गए थे, आज जनता की तरफ से तमाम सवाल जो हैं वो arvind kejriwal को लेकर उठाए जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि arvind kejriwal अन्य राज्यों में तो बहुत बड़े-बड़े वादे करते हैं और कहते हैं कि हम महिलाओं के लिए, जिन महिलाओं की या लड़कियों की एज 18 साल से ऊपर है, हम उन्हें एक हजार रुपए देंगे। पर वहीं अगर जिन राज्यों में arvind kejriwal की सरकार है वहां पर ध्यान दिया जाए तो किस तरीके से arvind kejriwal के वहीं के लोग, यानी कि उस राज्य के ही लोग, जहां के दिल्ली के लोग, दिल्ली में ही arvind kejriwal दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, कभी वो कहा करते थे कि हम दिल्ली को लंदन बना देंगे, पर आज जगह-जगह पर किस तरीके से लोगों के लिए पानी पीने की किल्लत है, उन लोगों के घर में साफ पानी नहीं आ रहा है, पानी को लेकर हर दूसरे तीसरे दिन लोग टैंकर का वेट करते हैं, पर उसके बावजूद भी arvind kejriwal किस तरीके से बयानबाजी करते हैं। वहीं आपको बता दें कि जब भी किसी मामले को लेकर कोर्ट की तरफ से फटकार लगाई जाती है arvind kejriwal को, वो हमेशा एक ही राग अलापते हैं और वो हमेशा सभी चीजों का ठीकरा केंद्र सरकार से लेकर राज्यपाल पर फोड़ते हैं और ये कहते हैं कि ये राज्यपाल की जिम्मेदारी है, ये केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है या फिर हमें फंड नहीं दिया गया। इस तरीके की बातों को कहकर arvind kejriwal हमेशा अपने आप को बचाने का प्रयास करते हैं। पर इसी बीच आपको ये भी बता दें कि कल जो NCPCR की तरफ से जवाब मांगा गया था arvind kejriwal से स्कूलों में प्रिंसिपल ना होने की वजह से, उस पर भी आज लोगों की तीखी प्रतिक्रिया सामने आ रही है। आंगनवाड़ी को लेकर जिस तरीके से RTI का खुलासा हुआ है कि मौलवियों को ज्यादा सैलरी दे रही है aam aadmi party सरकार, तो इसको लेकर आज तमाम जो आक्रोश है जनता का वो सोशल मीडिया पर दिखाई दे रहा है। और ये बता रही है जनता कि जहां एक तरफ arvind kejriwal ज्यादातर जो पैसा है उसे अपने नेताओं के लिए लुटा रहे हैं, अपने लिए लुटा रहे हैं, और वहीं कुछ एक विशेष धर्म के लोगों के लिए किस तरीके से arvind kejriwal के पास पैसा है और उन्हीं के लिए सारी चीजें की जा रही हैं। ये दर्शाता है कि arvind kejriwal की सरकार दिल्ली के बाद पंजाब में तो बन गई है, पर कहीं और सरकार बनाने के सपने arvind kejriwal ना देखें, क्योंकि आज जो देश की जनता है वो समझ चुकी है कि arvind kejriwal सिर्फ फ्री का वादा देकर केंद्र सरकार के ऊपर सारे जो दोष हैं वो मढ़ना चाहते हैं कि केंद्र सरकार ने हमें पैसे नहीं दिए या फिर केंद्र सरकार की तरफ से फंड नहीं मिल रहा है। और वहीं अगर केंद्र सरकार से पचास सौ हजारों करोड़ रुपए मांगे जाते हैं तो उसमें से भी arvind kejriwal अपने नेताओं के लिए वीआईपी सुविधाएं देने के लिए पैसे का इस्तेमाल करते हैं। इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि जहां एक तरफ लोगों का आक्रोश इस पूरे मामले को लेकर RTI की जो खुलासे हैं उसको लेकर उमड़ा हुआ है, तमाम लोग आज arvind kejriwal को लेकर अपने बयान जो है, अपनी बातें जो हैं वो सोशल मीडिया पर रख रहे हैं और बता रहे हैं कि आखिरकार arvind kejriwal की सच्चाई क्या है। क्योंकि जहां एक तरफ ये RTI की रिपोर्ट सामने आई है तो इससे पहले भी कई और RTI की रिपोर्ट सामने आ चुकी है कि आखिरकार arvind kejriwal एक साल के अंदर कितना पैसा मीडिया में लगाते हैं, पीआर में लगाते हैं और कितना काम वो जमीनी स्तर पर करते हैं। और कोरोना के समय पर भी इसी तरीके की कई रिपोर्ट सामने आई थी जिसको लेकर कोई जवाब नहीं दिया गया था दिल्ली सरकार की तरफ से हाई कोर्ट को। जब हाई कोर्ट की तरफ से कोरोना मामले को लेकर भी दिल्ली सरकार को लताड़ा गया है, आज स्कूल टीचर तो इससे पहले भी कई ऐसे मामलों को लेकर फटकार लगा चुकी है कोर्ट दिल्ली सरकार को, पर उसके बावजूद भी नतीजा जैसा का तैसा ही रहता है, क्योंकि चीजों में ज्यादा बदलाव arvind kejriwal की सरकार की तरफ से दिल्ली में नहीं दिखाई देता। खैर, इस टॉपिक पर आपका क्या कहना है आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।